हमारे सभी भाई बहनों को, सारे संसार में जो मुस्लिम्स भाई बहनें हैं, उन सभी को ईद की बहुत बहुत मुबारक हो।
जी जी।
बहुत ही सुंदर पर्व है और सारे ही संसार में एक स्नेह का माहौल इस दिन पैदा हो जाता है।
जी जी, और ये बहुत ही महत्व रखता है अपने आप में, क्योंकि प्यार की सरिता का बहना, चाहे अलग-अलग धर्म के हों, जाति के हों, भाषा के हों, मत मतांतर के हों, लेकिन स्नेह की सरिता सबको आपस में एक दूसरे से बांध देती है।
प्यार भी, खुशी भी, अपनापन भी और एक अलग माहौल, पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा, संपूर्ण नेगेटिविटी की समाप्ति।
<laughs> जी। जी।
और इससे पहले ramzan जो बहुत पवित्र दिन है, वास्तव में सभी धर्मों में ऐसी कुछ परंपराएं रखी गई।
हम्म,
एक धर्म ने दूसरे से सीखा, दूसरे धर्म से तीसरे ने सीखा और इस तरह सभी धर्मों में कुछ अच्छी परंपराएं प्रारंभ हो गई। तो बहुत खुशी की बात है कि मुस्लिम धर्म में भी एक मास बहुत पवित्रतापूर्वक, बहुत ही दान पुण्य की भावना के अनुरूप और सब कुछ देने की, मदद करने की, रहम की भावना की, जो मानवीय मूल्य हैं, जो सभी धर्मों के बीज हैं, वो सिखाया जाता है और सब उसका पालन करते हैं।
हम्म, जी। हम्म।
इसलिए इस दिन जबकि ramzan पूर्ण हुआ, ईद मनाई जा रही है, सभी भाई बहनों को मुस्लिम धर्म के भी और सभी धर्मों के बहुत बहुत मुबारक हो।
जी जी, आपने ramzan का जिक्र किया भ्राता जी, तो बहुत ही महत्वपूर्ण मास होता है जबकि नेकियां और साथ ही जितने भी पुण्य हो सकते हैं, जितनी इबादत हो सकती है, बहुत कुछ किया जाता है। इसके बारे में थोड़ा सा प्रकाश चाहूँगा आपसे, आध्यात्मिक प्रकाश, क्योंकि बहुत महत्व रखता है ये। हमारी जो मुस्लिम भाई बहन हैं पूरे एक मास व्रत रखते हैं।
देखिए, व्रत भी रखना, भोजन का त्याग एक लंबे समय तक, सूर्योदय से पहले से सूर्यास्त के बाद तक एक लंबा समय, बारह घंटे से ज्यादा उपवास हो जाता है।
जी।
तो इसका हेल्थ पर बहुत सुंदर इफेक्ट होता है। तो हर धर्मों में जो उनके नेतागण हुए, उन्होंने ये परंपरा चला दी।
जी, उपवास की प- परंपरा है। <laughs> जी।
हिंदू धर्म में बहुत चली, मुस्लिम धर्म में भी, क्रिश्चियन धर्म में भी।
हम्म, हम्म।
तो एक तरह से ये धर्मों के माध्यम से, क्योंकि उसमें सबकी भावना रहती है, तो मनुष्य स्वस्थ भी रहे और उसका पूरा जो सिस्टम है शरीर का, वो जिससे पुनर्गठन हो जाए अंदर में, उसका भी ध्यान रखा गया।
जी। हम्म। जी।
इस मास में सभी लोग पवित्रता का विशेष ध्यान रखते हैं। अब कितने लोग पालन करते हैं, करना सबको ही चाहिए, ये परंपरा है। व्रत भी रखते हैं, पवित्रता भी बहुत बड़ी चीज है।
जी।
किसी भी धर्म की वास्तविक शक्ति उस धर्म के अनुयायियों की पवित्रता ही मानी जाती है। वही बीज है, वही आधार है। अगर किसी धर्म में पवित्रता पूरी तरह नष्ट हो जाए तो समझ लो वो धर्म भी नष्ट होने को आया है। तो मुस्लिम धर्म में भी ऐसे बहुत सारे नेतागण भी पवित्र रहते थे और ये एक मास पवित्रता की पालना करना जैसे धर्म को भी एक बल प्रदान करना है। और हम जानते हैं इससे चित्त बहुत शांत रहता है, बड़ा निर्मल रहता है, दूषित भावनाएं समाप्त हो जाती हैं, एक दूसरे के प्रति श्रेष्ठ भावनाएं, सद्भावनाएं, प्रेम की, अपनेपन की भावना पैदा हो जाती हैं। तो ये वास्तव में प्रशंसनीय है।
जी, जी, जी। आप हमेशा व्रत को एक्सप्लेन करते हैं भ्राता जी कि केवल भोजन का ही व्रत नहीं, उपवास नहीं, लेकिन और भी कुछ चीज़ों का यदि व्रत ले लिया जाए तो सचमुच जीवन बहुत सुंदर हो जाए।
हाँ, यही यही बहुत जरूरी, यही बहुत जरूरी है।
तो वो क्या-क्या व्रत हों? जी।
व्रत से वृत्तियां बदलती हैं, ये संस्कृत का शब्द है।
हम्म, हम्म।
वृत्तियां माना हमारी एटीट्यूड्स, हमारी फीलिंग्स दूसरों के लिए वो बदल जाती हैं। व्रत तो सभी धर्मों में रखे जाते हैं, जैसे उपवास की बात है, लेकिन इसका हिंदी जो ये शब्द है इसका अर्थ भी ऊपर वास करना, जो ऊपर वाला है, हाँ, ऊपर वास करना, उसके समीप रहना, खुदा के समीप रहना, अल्लाह के समीप रहना, ये सच्चा उपवास है।
जी। जी। उपवास अर्थात ऊपरवास। <laughs> जी।
लेकिन व्रत यदि हम कुछ बुराइयों का भी ले लें, व्रत एक मास रखा बहुत अच्छी चीज है, लेकिन एक मास के बाद पूरे जीवन के लिए कुछ व्रत ले लें, जैसे हमें सबके साथ प्रेम से रहना है, मुझे अपने मुख से ऐसे वचन निकालने हैं जो सबको सुख मिलने लगे, या मुझे सबको मदद करनी है, ऐसे कई धारणाएं हैं, या मुझे क्रोध नहीं करना है, ये व्रत ले लें।
जी। हम्म।
ऐसी कई चीजें, किसी मनुष्य में कोई कमजोरी हो, देखिए धर्म तो है ही, लेकिन मनुष्य का अपना एक जीवन भी है ना, उसमें कई कमजोरियां काम करती हैं। उन कमजोरियों के कारण उनका परिवार भी कभी-कभी परेशान होता है, उनके स्वयं के कार्यों में भी बाधा पड़ती है। मान लो किसी को क्रोध ही आता है, वो गुस्से में फट से अपनी पत्नी को कहेगा तलाक कर देता हूँ तुम्हें।
जी। हम्म।
क्रोध हुआ होगा छोटी सी बात पर, निर्णय बड़ा बिखर जाता है।
जी, पूरा परिवार बिखर जाता है। जी, जी।
क्रोध आता है, आपका बड़ा बिजनेस है, आप दुकान पर हैं, ग्राहक आए, थोड़ी ज्यादा पूछताछ कर रहे, आपने क्रोध कर दिया, ग्राहक कहेंगे कैसा आदमी है यार, ये छोटी छोटी बातों में गुस्सा करता है, इसके पास नहीं जाना है, दूसरे अच्छे लोग भी तो हैं।
हम्म। दोबारा आएगा ही नहीं।
तो क्रोध एक बुरी चीज है, इसको न करने का व्रत ले लें, बुरे वचन न बोलने का व्रत ले लें, सभी में प्रेम भाव बढ़ाने का व्रत ले लें, खुश रहना और खुशियां बांटने का व्रत ले लें।
जी, जी। जी। जी।
चुन लें अपने जीवन को देखकर कोई एक व्रत ramzan के समय यदि ले लेंगे और ईद के समय उस पर ठप्पा लगा देंगे, यानी स्ट्रांग फॉर एवर, तो सचमुच ये ईद और ramzan वरदान बन जाएगा, वरदान बन जाएगा।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। जी, जी, सार्थक हो जाएँगे, वरदान बन जाएँगे सचमुच। और ये बहुत महत्व रखता है भ्राता जी, क्योंकि अ, भोजन का तो त्याग करना सहज भी हो सकता है, लेकिन ये जो व्रत ले लेते हैं जीवन को सचमुच कितना ऊंचाइयों तक ले जाते हैं। वैसे भ्राता जी ramzan के समय में बहुत सारी अच्छी चीज़ों का पालन किया ही जाता है। जैसे हमारे जो मुस्लिम भाई-बहन हैं वो फ़िल्मी सॉन्ग्स भी नहीं सुनते हैं, टीवी नहीं देखते, थिएटर में नहीं जाते और जैसा आपने कहा पवित्र रहते हैं, किसी की बुराई नहीं करते हैं, नेगेटिविटी अपने अंदर नहीं आने देते हैं, महिलाओं का बहुत सम्मान करते मतलब ये सारी चीज़ें।
हाँ, ये सब, हाँ, ये सब प्योरिटी के ही हिस्से हैं, क्योंकि अगर मनुष्य फिल्मों में जाएगा, थिएटर में जाएगा, गीत ऐसे वैसे सुनेगा, आजकल नेट उस पे जाएगा, शायद सोचते होंगे कुरान में नेट को तो मना नहीं किया है, उस टाइम ये था ही नहीं, लेकिन ये सब इम्प्योरिटी को बढ़ावा देते हैं ना, तो इन सब का त्याग इसीलिए किया जाता है कि मन शुद्ध रहे, रूहानी भाव रहे एक दूसरे के लिए, जीवन में पवित्रता, पाक जिसको कहते हैं, एकदम बहुत अच्छी पवित्रता, प्योरिटी रहे, उससे ही हम खुदा के समीप पहुंचते हैं।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हाँ, हाँ। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ। जी।
देखिए, केवल इबादत करने से कोई उसके समीप नहीं पहुंचता, लेकिन पवित्रता से, अपनी श्रेष्ठ भावनाओं से, एक दूसरे को सुख देने से, सच्चाई को धारण करने वाले उसके ज्यादा समीप पहुंचते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। मतलब इन चीज़ों को केवल 1 मास नहीं, लेकिन यदि पूरे वर्ष या ताउम्र धारण कर लिया जाए तो हम ईश्वर के बहुत नज़दीक पहुँच जाएँगे।
वाह, तो फिर तो ईश्वर के, अल्लाह के नजदीक ही नहीं पहुंचेंगे, धर्म बहुत शक्तिशाली भी बन जाएगा।
जी।
यदि सभी धर्मों की आप कहानी देखें, इतिहास देखें, तो कभी वो बहुत स्ट्रांग थे। स्ट्रांग का अर्थ है उनमें प्योरिटी थी, अहिंसा थी, अपनापन था। धर्म माना बड़ा सुखदाई।
जी, जी।
जैसे जैसे वो आगे बढ़े, प्योरिटी खत्म हुई तो उनमें हिंसा ने अपना स्थान लिया, सुख की बजाय दुख का लेन देन होने लगा, प्रेम की बजाय नफरत बढ़ने लगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये सब चीजें अपना से, अपनाने से धर्म पुनः अपनी श्रेष्ठ स्थिति, जिसको सतोप्रधान स्थिति कहते हैं, गोल्डन एज स्थिति, उसमें पहुंच जाएगा।
जी, जी। बिल्कुल। एक चीज़ भ्राता जी अ, इसके 3 दिन या फिर लास्ट के 10 दिन ramzan में किया जाता है, बड़ा ही महत्वपूर्ण सा पक्ष है, मैं प्रकाश चाहूँगा, एतिकाफ़ कहते हैं उसे, जिसमें पूरी तरह से दुनिया से हट करके, सारी सोशल मीडिया, दुनियावी चीज़ों से हट करके, मौन रह करके एकांत में साधना करते हैं, ईश्वर का ध्यान करते हैं, कुरान शरीफ का पाठ करते हैं, जितनी प्रार्थना हो सकती, दुआ हो सकती, वो करते हैं।
बहुत अच्छी बात है। हम्म।
तो ये जो एक समय रखा जाता है, उस समय के बारे में क्या कहेंगे? क्या ये समय अ, लंबे समय तक और किया जा सकता है जिससे आध्यात्मिक उन्नति हो?
देखिए दस दिन, हाँ दस दिन बहुत अच्छा समय है।
जी, जी।
कोई तीन दिन रखते होंगे, कोई ऐसे भी होंगे जिनको भारी पड़ता होगा तो एक दिन रखते हैं।
हाँ, हाँ।
चुप रहना सबसे भारी काम है आजकल, इसको बोलने की ज़्यादा आदत हो गई है।
जी। <chuckles> लेकिन ईश्वर के साथ रहना कितना अच्छा है।
हाँ, तो बस यही है, मौन रहने से रूहानी शक्तियां बढ़ती हैं, क्योंकि मौन रहने से एक तो बोल की शक्ति बच गई, दूसरे मनुष्य के जो विचार हैं, संकल्प हैं, वो भी शुद्ध रहते हैं।
हुँ। जी।
तो एक रूहानियत बढ़ जाती है मनुष्य के अंदर। और इस रूहानियत के साथ मैं कहूँगा हर मनुष्य को अपने बारे में चिंतन करना चाहिए, जिसे रूहानी चिंतन कहते हैं। एकांत होता है।
हुँ।
हमारे एक फ्रेंड मुस्लिम बहुत अच्छे, कहा मैं तो पंद्रह दिन के लिए जा रहा हूँ वहाँ। मैंने कहा कहाँ? कि वहाँ बहुत बड़ी ये है अपनी मस्जिद, उसमें कमरे हैं, मैं तो वहीं रहता हूँ इतना दिन, शांत रहता हूँ, अल्लाह के ध्यान में रहता हूँ।
जी, जी।
मैंने कहा तो बड़ी अच्छी बात है।
ये ramzan के अंतिम 3 या 10 दिनों में भी लोग यही करते हैं भ्राता जी, एक पर्दा लगा लेते हैं और बिल्कुल अकेले हो जाते हैं।
हाँ रहते हैं तो वो, हाँ वो पंद्रह दिन रहा, तो कितनी अच्छी बात है।
जी, जी।
तो सभी ये करें कि मौन रहकर कुरान का पाठ तो करते हैं, पठन तो करते हैं, लेकिन चिंतन कि जो कुछ कुरान में है अच्छी बातें, वो हमारे जीवन में कैसे आए तो जीवन अच्छा हो जाए।
हुँ, हुँ।
और अल्लाह का ध्यान, केवल इबादत नहीं, केवल नमाज पढ़ लेना नहीं, ये तो देखिए एक प्रेयर्स हैं, प्रारंभिक चीजें हैं, लेकिन अल्लाह का ध्यान, वो जो नूर है, जो ज्योति है, उस पर एकाग्र हो जाना, तो उसकी शांति, उसका प्रेम, उसकी शक्तियां हमें मिलने लगेगी। तो मौन के साथ यदि ये भी जुट जाए तो सोने में सुहागा हो जाएगा और वो दस दिन सचमुच मनुष्य के लिए बड़े श्रेष्ठ भाग्य का निर्माण करने वाले होंगे, जीवन को परिवर्तन करने वाले होंगे।
जी।
हर जगह सभी की साधनाओं में मौन का बहुत ज़्यादा महत्व है। मौन में स्वयं में बहुत शक्ति है, क्योंकि मनुष्य को एक मौका मिलता अपने को देखने का, अपने में परिवर्तन लाने का, अपनी भावनाओं को बदलने का।
हुँ, हुँ। जी।
तो ये सुंदर अवसर है, इसका पूरा लाभ इस तरह उठाना चाहिए।
जी, जी, जी। तो भ्राता जी क्या केवल ramzan के ही 3 या लास्ट के 10 दिन या फिर दिन में भी कभी एक ऐसा वक़्त निकाल लिया जाए जिसमें कि हम पूरी तरह से ऐसे ही आइसोलेटेड होकर के खुद से और खुदा से जुड़ जाएँ?
अगर रोज मनुष्य ऐसा करने लगे, थोड़ा समय, पंद्रह मिनट से लेके आधा घंटा, बिल्कुल अकेले अपने से बात करें, अपना दर्शन करें और अल्लाह का चिंतन करें, खुदा से मिलें, उसकी औलाद हैं, उसके बंदे हैं, खुदा के बंदे लोग कहते हैं।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
हम केवल वो हमारा मालिक ही नहीं, हमारा पिता भी है। हम उससे जुड़ जाएं, उससे अपना नाता जोड़ लें। ये फीलिंग हमें रोज एकांत में मौन धारण करके लेनी चाहिए। हिंदी में इसे अंतर्मुखता भी कहते हैं।
हुँ।
अंदर चले जाओ, अपने को देखो, अपने बारे में चिंतन करो, तो सचमुच ये जीवन के हर एरिया में, बहुत सहज उन्नति का साधन बनेगा।
जी, जी। हुँ।
और जब मनुष्य का आंतरिक विकास होगा, रूहानी विकास होगा, तो बाह्य विकास, उसके काम धंधों का विकास, उसके परिवार में सुख शांति, अपनापन, ये सब स्वतः ही हो जाएगा।
जी। बिल्कुल। अ, दो चीज़ों पे थोड़ा-सा प्रकाश चाहूँगा जो आपने कहा। एक तो बंदगी या अपने आप को बंदा समझना, ये भावना तो मुस्लिम धर्म में है, लेकिन औलाद वाली फीलिंग जो आपने कही, संभवतः इसकी चर्चा थोड़ी-सी कम है।
कम है।
और दूसरी बात जो आपने कही कि हम नमाज़ तो पढ़ते हैं, अल्लाह को याद तो करते हैं, लेकिन उसका ध्यान भी करें, तो इन दोनों पे थोड़ा-सा प्रकाश चाहूँगा, क्या इनकी कमी है या इसे किस प्रकार से किया जा सकता है?
देखिए, सभी धर्मों में ये हो गया, चाहे हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो, सिख हो, गायन रह गया, लेकिन वो नाता जोड़ना, वो जो खुदा है, अल्लाह है, हम जिसे भगवान कहते हैं, निराकार है, ज्योति है, वो कोई देहधारी नहीं है, वो देवी देवताओं से भी ऊपर है।
हुँ। जी।
उससे नाता जोड़ना इसकी सभी धर्म वालों के लिए बहुत बहुत जरूरत है। जब तक हमारा उससे नाता नहीं जुड़ेगा तब तक उसकी शक्तियां, उसकी शांति, उसकी प्योरिटी हम में आएगी नहीं। बाह्य रूप से हम कहेंगे हमें पाक साफ होना है, लेकिन अंदर फिर वैसे रह जाएंगे।
हुँ।
इसलिए केवल खुदा की इबादत नहीं, इबादत में तो क्या मांगना होता है, दुआएं मांगो, लेकिन हम कर्म ही ऐसे करें कि वो दुआओं की बरसात करने लगे हमारे ऊपर, हम उसे जुड़ जाएं।
जी, जी। हुँ।
तो जैसे मैंने ऐड किया, खुदा के बंदे, वो हमारा मालिक, लेकिन हम उसके बच्चे भी हैं, हम उसकी औलाद भी हैं।
हुँ।
ये नाता अगर जुड़ जाएगा तो उसकी जो असली चीज है बहिश्त, जिसको हेवन स्वर्ग कहते हैं, उसमें भी जाने का मार्ग साफ हो जाएगा।
हुँ। बिल्कुल, तो ये नाता फिर जुड़े कैसे? मैं बैठ तो रहा हूँ, एकांत में भी, मौन भी रह रहा हूँ, नमाज़ भी पढ़ रहा हूँ, सब चीज़ें कर रहा हूँ, तो ये जो नाता जुड़ेगा वो कैसे जुड़ेगा मेरा?
इसके लिए पहली जो जरूरत है, हम सभी रूहें हैं, सोल्स, आत्माएं, हमें रूहानी स्थिति बनानी है, हम ये देह नहीं है।
हुँ। जी।
पहला अभ्यास हमें ये चाहिए, पहली साधनाएं हमारी ये चाहिए।
हुँ।
ये देह अलग है, मैं रूह अलग हूँ। ये स्थिति होने से ये देहभान रूहानी स्थिति में बदलने लगेगा, हम सोल कॉन्शियस होने लगेंगे। और रूह की जो क्वालिटी है, शांति, पवित्रता, प्रेम, सुख, आनंद, शक्ति, वो हमारे जीवन में आने लगेगी। पहला अभ्यास हमें ये करना होता है।
हुँ।
दूसरा, फिर अल्लाह का, खुदा का क्लियर ज्ञान होना चाहिए। वो ऊपर है, इतने कहने से काम नहीं चलेगा, वो कहाँ है, रियल लोकेशन, और उसका स्वरूप क्या है।
हुँ। सातवें आसमान में। हुँ। हुँ, हुँ।
नूर तो वो है, ज्योति तो है, पर उसके गुणों का चिंतन, उसे अपनापन, देखिए, हम उसे याद क्यों कर रहे हैं, क्यों उससे मांग कर रहे हैं, क्यों उसकी इबादत हो रही?
हुँ।
उसने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। अगर उसने हमें सुख न दिया होता तो हम उसे क्यों याद करते?
हुँ।
अगर उसने हमें पावन न बनाया होता तो हम क्यों उसे याद करते?
जी।
तो वो हमारा है, हम उसके हैं।
हुँ।
ये नाता जोड़कर उसका चिंतन और उस पर एकाग्रता जब करेंगे, ये नाता जोड़ने की विधि है और इससे ही हम उसके समीप भी पहुंचेंगे और उसकी दुआएं हमें बहुत मिल।
हुँ।